मुलान ना अपन रोज किती प्रोटीन देतो आहे अंट एंचा जेवना तून किवा तैंचा दीवस भराचा खाने तून तैंचा पुटात किती प्रोटीन चाल लाहे है चा कड़ कदी आपन लक्ष दिलाएका तो आच्ची जी रेसिपी आहे ही तैचासवर आहे सो नमस्कार धनाश्री जी रेसिपी में तूमचा सगयान सा खुब-खुब मना पासुन स्वागता है तो आच्ची जी रेसिपी अस्टना रहे ती अस्टना रहे दोनी ट्विन वन मंजे कि मुलान साथी सुद्धा आपन टी प्रोटीन रिच कशी बन्वाई ची ते बगना र साल तो इस रेसिपी क्ओंचा साथी सुद्धा आहे तीघया दोनी रेसिपी साहे त Character चलहां पड़ा आपन रेसिपी ला सुरू करու्या इते मीकाडे चंडे निलिया है हेला अफन रात्र भर भर बिजार्ट टक हैजी आहि करना आपन र्बाज डाये मोध में से नंथर घ़ सब्सक्राइब दूसर्या प्रोटीन चाएक मारिनेशन तयार करूएँ तचा मदे मीटे घेतलीला आहे दही दही आमदे आहे कैल्सियम आणि खूप चांगले प्रोबायोटिक्स जे मुलान सदी पन खूप चांगले आसता है यह दुछा घालू या मीट आता मीचा ओलीव ओईल घातला है तुमी कुठला ही तेल वापुर शकता असकाही गर्जेचा नहीं की ओलीव ओईल अस वाप्रेला हुआ आता ही चामदे फार बेसिक से मसाले घालू या आल लसुन आणि कोठीमबिरी ची पेस्ट हल तिकट धनेपूर जीरेपूर काड़ा मसाला थोड़ सा किचनखेंग मसाला भरपूर शी कोठीमबिर घालाई ची चामदे तुम्हाला हवस से तो तुमी थोड़े शा पाले पारिक चॉप करूं घालू शकता अज्वन हेल्दी हुई ले अनि हेला चान पे के मिक्स करूं घाला था अपनीर ची क्योब्स करूं घाल जे तुम्हाला अज थोड़े फार ज़्ताणे असा पावडर सुद्धा घालूं गयू हुँशकता आता अपनेला फ्रीज मादे ठ आपला कुकर झालेला आए तुम्हाला मी एक दाखा उते किती नरम हवाए अपनेला इतक्या इजीली झाला पाईजे असा हवाए आता आपन इज अतला सग्ड़ पाणी काड़ूंगी हुए एका चानी तेला काड़ूंगी हुए आपन है जातला सग्ड़ पाणी काड़ूंगी हुए ला थोड़े आपन ड्राय करूंगी हुए हलक ड्राय करूंग है चे साइडला ठेवन दिला अपन पाणी निगून जाएल करन आपला ओलसर पणा नोकुए जासता आथा एका मिक्सर बावल मदे है चर्णे जी आ है आपन परल् परफ रहेले तरही चालता आशा पद्धतीने आपने करूंगी हुए आथा यापनेला काड़ूंगी हुए ऐका बावल मदे आथा है चा मादे कांदा घलाएचा यापनला बारीक चौप करूंगे तलेला इथे मी कोथिम्बिर घितली लिया है ती घरेची है तुम्य एचा पाले भाजी घालो शकता कि वा खुंट अपन भाजा बारिक चौप करून सुद्धा घालो शकता अजुन ते हेल्दी हुई ले थोड़ो सा अथा अचा मदे पनीर घी हुया थोड़ो से पनीर मी साइडला ठेवलोता ते कुछ करून आपन हेचा घालला रोत आथा आलल कहलें तो झालो शकता ककेट खात ऑढ़नाई बारिक zoals किन्हां खोलो की हैज बिता reminding रेप को आदर किजस्च कीज को शकता खुब चान लागतों तो तुम्ही कशाताई वापरू शकता तो आता है सग्ये मसाले घालून जाले आपले थोड़ासा चाट मसाला धने जीरे पूड किंचित किचन किंग मसाला आता चाट मसाला ना प्रत्तिकाचा घरात अस्तो जरी इनकेस तुम्हें चाड़े नसे तो आता है थोड़ासा भाग मिझी बाजूला कड़ना रहे आणि हेचा मदे घालना रहे मी उकड्लेला बट्ता जरासा किसुन घालना रहे आता मुलान सेटी करतो तो थोड़ासा बट्ता आपनी चाट घालूच शकतों फवक्त डायट सेट ये बट्ता नाई खाऊँ शकत मु आणि ती तुमें हेचा मदे वापूरों शकता, आदा बेस्ना साथी मुणून हे खूप छान अप्षन आए, बेस्न कसा 15 जड असता आणि मुलान ना सुधा 13 होतो त्यानी, मुणून आपन बेस्ना साथी ना हे खूप छान सलिउशन आए, कि आपन फुटाणेची पावडर किवा साथोचा पीट भापुर शकतो आता हेचे चान टिककी करूं जाले या ता मुलान साटी करतो है मुणुन तेल थोड़ा जासता घलूं हेला शालो फ्राय करना रहे अदर्वाइस तेल एकदम कमी घलाईचा है अपला जिवा आपन डायेट साटी बनाऊ आणि कमी तेला आपने चान दोड़ी साट नी फ्राय करूं गया आता या टिकके आतना या बाहरून क्रिस्पी लागता तो थोड़े सॉफ्ट असता तहे बगाता पल्टाउन गया एक साइड जाले लिया है अपली बाहरून बगा तुम्हें वरून छाना सा क्रिस्पी ने सालेला येला थ थोड़ सा हलके हाता नेला प्रेस करूं गयाचा जेने करूं है अजुन छान होतील तहे बगा आपले टिकक्या बनुन तयार जालेला है आता ह्या मुलान ना कशा खाओ घालाय चा तेमी पूड़े सांगते तुमाला आता अपली अजुन एक स्टेप राय लिया ती मन जे प चन्वाई चा वेसस बहर कडायचा और लगेस तवयावर टाकायचा अथा मी यह सगल लोखंड़े चा तवयावर करते है तुमी नॉन्स्टिक पैन वर सुद्धा करू शकता पड़ मी लोखंड़े चा तवयावर सकरते तो बड़स आयरन पंड चा तो आता है सगल घालाय आता है अपनला दोनी सेड ने छान पेके फ्राइ करूंगे चे आता है अपनला नॉर्मल जे आपन पंडिरी टिक का करतो फैंसी तरमादे कांदा वगरे टाकून तेसागा कई करनार नहीं है मी यह एकदम सिंपल करनार है कान मुलानना है असा ही खायला आवड त चान लगत सेड अहेची पंड चान एकदम सिंपल आने तुम्हीं केवाही एनेटाइम बनाऊं तेनना देव सकता इतक जहट पढट है भनता अता है आपला जाला आपन कादूंगे हुआ तो आपने सगर तयार है आता मुलाना खावगालाईचा चालेंज तो इथे मी एक चपाती घेतले लिया है तुम्ही लच्छा पर आठापन करूंगे उशक्ता है थोड़ासा ओले लाला मिर्चेसा ठेचा लावती है जस्त थोड़ासा तिखट करेला फार घलू नका तो तो इतना है मुलाना खावलाा कारणटे पचत नहीं और ये चांगल पन नसत खावला तामल मीघचात मेवनिज वगरे काई प्रकार घाणार नहीं है आता ही टिककी घालाईचि अन्य टिककी लाना साहतानी प्रेस करूं चमचे नि प्रेस करूं पूरणा सा पोली वर आपल तोड़ूंगी विया, छोटे-छोटा पीसेस मजासा कट करूंगी विया, जेने करूनना ते प्रत्तेक बाइट तोणडा ती एला देंचा, आता हैचार तुम्हीं चीज किसुं घालू शकता, थोड़ासा चाटमसा लगातला है, तुम्चा कड़े हीरवी चटनिय सेल पुद आता है तुम्हीं साधा कांदा वापरला है, तुम्हीं लच्छा प्यास पन वापरू शकता, मजे के थोड़ासा लिम्बू अनी तिखट लाउन तो कांदा सुद्धा वापरू शकता, पड़ा अपन ठेचा टाकली लाहे तो आमण मी आजुन काही तिखट घातल नाही है अपला एक रोल बनुन तयार है आणि हाँ अपला दुसरा रोल सुद्धा बनुन तयार शाला है तो अशा पत्यतिने तुम्हीं मुलाना टिफिन मदे सुद्धा देवशकता, टिफिन संपून यहील कांद मुलाना खुप आवडेल, मुलाना चटपटित प्रकार फार आव खाने देतास्ते, एक ते दोन दिउसा आड़ा तरना पनीर खाला देते, और अशा प्रोटीन रीच गोश्टी मी बनवातास रहाते तामों तरना हे थोड़ा फार का हुई ना, तैंचा कले ने दिऊन तेनना खाऊ घाला ततास्ते, आता हेचावर आपन आता ही डायेट १ねशा घातल हाल्का फ्लेवरिंग साथि आठा ही डाही गाला पनीर खालता है आपनेर फ्राइचा ते घाणर रहा हो तुम्ही थोड़ा पातल करूं चाट सार्खासुद्ध्धा द्यूशकत मी थोड़ा घट खाला है अता हेचा पनीर घाला आचा अटार ये डायेट दोनी रेसिपी नक्की ट्राय करा अणि शक्क्य होईल तेवड़ाना मुलान चा डायेट मधे प्रोटीन चा वापर जास्त करा प्रोटीन रीच फूड तरना जास्तित जास्त करा थैंक्यू